Hello everyone, seven star kitchen पर आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बेसन के चीले।
तो आइए देखते हैं बेसन के चीले बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। इसके लिए हमें चाहिए होगा बेसन डेढ़ कप, प्याज दो बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च एक या दो, हरी धनिया one by three cup, ginger garlic का पेस्ट वन टीस्पून, अजवाइन हाफ टी स्पून, नमक स्वाद अनुसार, हींग दो पिंच, हल्दी वन बाय फोर टी स्पून जो कि ऑप्शनल है, पानी एक से दो ग्लास, ऑयल फॉर फ्राइंग। पानी हमें घोल बनाने के लिए चाहिए होगा। सबसे पहले हम एक बड़ा सा बाउल लेंगे और उसमें डेढ़ कप बेसन ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें दो कटी हुई प्याज डाल देंगे, दो बारीक कटी हुई मिर्ची डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर देंगे, आधा चम्मच अजवाइन ऐड कर देंगे, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, एक से दो पिंच हींग डाल देंगे और बहुत ही कम हल्दी डाल देंगे, हल्दी ऑप्शनल है। अब इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हमें इसका एक घोल तैयार करना है। इसके लिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और एक अच्छा गाढ़ा सा घोल बना लेंगे। घोल की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से होनी चाहिए। इसके बाद हम इसे पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। अब हम तवा गरम कर लेंगे और उस पर थोड़ा सा तेल डाल के तेल को फैला लेंगे। अब जो तवा है वो गर्म हो चुका है। अब इसमें हम दो से तीन चम्मच घोल को डालेंगे और उसे अच्छे से फैला लेंगे। और इसे हम मीडियम फ्लेम पे एक मिनट पकने देंगे। एक मिनट के अराउंड में यह हल्का सा ब्राउनिश हो जाएगा, तब हम इसे पलट देंगे। और इसे चिल्ले को पलटने के बाद दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे दूसरी साइड से भी पका लेंगे। अब ये चिल्ला बनकर तैयार है। इसे हम एक प्लेट में सर्व कर लेंगे और बाकी के अपने बचे हुए सारे चिल्ले इसी तरीके से बना लेंगे। चिल्ले बनाना बहुत ही आसान है, सो आप इसे बनाइए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करिए। सो एवरीवन, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।